हम लोग पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर वन। इसके अंदर हमारा टॉपिक था इंडियाज लैंड एंड पीपल। उसके अंदर हमने इसके पहले कुछ टाइप्स के बारे में पढ़ लिया है। अगर आपने अभी तक वो लेक्चर्स नहीं देखे हैं, जाओ देखो, बहुत ही आसानी से मैंने उसमें समझाया, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। आज का जो टॉपिक है वो है आर्यन और द्रविडियन। ये टॉपिक जब आप पढ़ लोगे ना तो आप ऐसे कर रहे होगे, अच्छा ये जो हम लोग ये सब करते थे इन्होंने हमको सिखाया है, इन्होंने हमको बताया है, बहुत मजा आएगा। ठीक है, अब समझने के लिए आप लोगों को हमेशा से मैंने बोला है कि नोटबुक ले लो, अपने पास रख लो, मैं जिस तरीके से बता रहा हूँ उस तरीके से करते जाओ तो लंबे समय तक याद रह जाएगा। सबसे पहले हम लोग समझेंगे द्रविडियन के बारे में, फिर हम समझेंगे आर्यंस के बारे में। अब जो भी मेरे साथ पढ़ रहे हैं उनको मैं बता दूं कि मैं जल्दी कोई भी चीज़ फुल फॉर्म में नहीं लिखता हूं, मैं थोड़ा सा आलसी हूं, बट आप आलस मत करना। मेरी एग्जाम हो चुकी है, मैं पास हो चुका हूं, आपकी बारी है, तो आप ऐसा आलस मत करना वरना आपकी हैबिट बन जाएगी और मार्क्स कम आएंगे और मुझे कमेंट में आके गाली दोगे। ठीक है, अब देखो द्रविडियन के बारे में पढ़ते हैं। तो ये जो द्रविडियन है ये कब के पीपल हैं? ये स्टोन एज सिविलाइजेशन वाले लोग हैं। ये जो ट्राइब्स है ये कितनी पुरानी है? तो भाई ये स्टोन एज वाले लोग हैं। पत्थर से जब इंसान अपने जीवन को चलाता था, मतलब कि इक्विपमेंट वगैरह बनाता होगा, उस समय के लोग हैं। तो द्रविडियन किस समय के लोग हैं? स्टोन एज के लोग हैं। मैं ये जो भी चीजें कर रहा हूं उसको मैं बार बार बोलता रहता हूं, आप भी मेरे साथ बोलते रहो। हाँ, आपको घर वाले बोलेंगे पागल है, बट आपके दिमाग में वो चीज चली जाएगी, वैसे भी आप लोग पागल हुई। तो द्रविडियन किस एज के हैं? स्टोन एज के हैं। कितने पुराने लोग हैं ये लोग? क्रिएटर हैं। किसके क्रिएटर हैं? मोहनजोदड़ो के क्रिएटर हैं। अभी ये जो मोहनजोदड़ो है ये आपको थर्ड चैप्टर में डीप में पढ़ने को मिलेगा, बट अभी यहाँ के लिए इतना समझो कि ये एक सिटी थी, उस सिटी के अंदर लोग रहते थे, इसीलिए ये एक सिविलाइजेशन भी है। मोहनजोदड़ो एक सिटी भी है और सिविलाइजेशन भी है। कैसी सिटी थी? स्मार्ट सिटी है। ये प्राचीन यानी एशियंट स्मार्ट सिटी है, बहुत ही एडवांस सिटी थी। किसने बनाया था इसको? द्रविडियन ने बनाया था। अभी तक हम लोग ने दो चीज देखा, द्रविडियन स्टोन एज के पीपल हैं, द्रविडियन ने बनाया था क्या? मोहनजोदड़ो को बनाया था। उसके साथ साथ देखा जाए तो यही लोग हैं जो ओरिजिनल क्या है, original resident of India, original resident of India. इसका मतलब क्या है? सपोज करो दुबई के अंदर एक करोड़ लोग रह रहे हैं, उसके अंदर से 80 लाख लोग हैं वो बाहर से आकर दुबई में बसे हैं, सिर्फ 20 लाख लोग ही हैं जो असली दुबई के लोग हैं। तो हम लोग उनको इंग्लिश में नाम देंगे ओरिजिनल रेसिडेंट ऑफ दुबई। उसी तरीके से ये जो द्रविडियन है, हमने अभी अगर पढ़ा है अपनी बुक को या हमारी वीडियोस देखी हुई है पहले, तो बहुत सारे ट्राइब के बारे में पढ़ा, उन सारे ट्राइब्स के अंदर से ओरिजिनल जो इंडियन है, ओरिजिनल जो इंडियन रेसिडेंट है वो द्रविडियन पीपल है। सिंपल सी भाषा में ओरिजिनल इंडियन कौन है? ये द्रविडियन। अपनी बुक से हमको ये पता चला। अब इन्होंने कुछ कॉन्सेप्ट दिए हुए हैं। कौन से कॉन्सेप्ट? कि हम मदर को और फादर को, मदर को गॉडेस और फादर को गॉड। इसके साथ साथ और भी कॉन्सेप्ट दिया है। हमने नाम सुना हुआ है हमारी पार्वती माता का और शिव जी का। पार्वती जी को गॉडेस और शिव जी को गॉड, ये बोलना भी हमें किसने सिखाया? द्रविडियन ने सिखाया। अगर सिंपल सी भाषा में बोलूं, मम्मी पापा को माता पिता और पार्वती जी को और शिव जी को देवी देवता बोलना हमें किसने सिखाया? द्रविडियन ने सिखाया। अब देखो कैसा लग रहा है, अब ऐसा लग रहा है अच्छा हम लोग ये सब तो बोलते हैं करते हैं, किसने सिखाया हमको? द्रविडियन ने सिखाया। मजा आ रहा है? आएगा, याद भी रहेगा। जिस तरीके से मैं लिख रहा हूँ उस तरीके से लिखते रहो, याद भी रहेगा। अब ये लोग जो थे इनकी एक और खासियत थी कि ये नेचर की पूजा करते थे। किसकी पूजा करते थे? ये लोग नेचर की पूजा करते थे। किसकी पूजा करते थे? नेचर की पूजा करते थे। एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बताता हूं जो आप अभी जानोगे तो बोलोगे अरे, जब हम लोग वर्शिप करते हैं, वर्शिप करते हैं तो हम लोग धूप दीप और आरती करते हैं। ये जो कॉन्सेप्ट है ना कि जब आप पूजा कर रहे हो तो धूप दीप आरती का यूज लो, ये भी हमें द्रविड़ियन ने सिखाया है। मजा आ रहा है? आगे भी आएगा। एक वर्ड देखो, यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है मैट री आर्चल सिस्टम। याद रखना, ये स्पेलिंग याद कर लेना। मैट्रिआर्चल सिस्टम का मतलब ये है कि हमको वुमेन को इक्वालिटी देना है। हमारे घर में जो भी डिसीजन लिया जाएगा, जितना फ्रीडम मेल के पास है उतना ही फ्रीडम फीमेल के पास भी होना चाहिए। मतलब कि जितना डोमिनेंस एक मेल का है उतना ही डोमिनेंस एक फीमेल का होना चाहिए। अगर सीधी सी आजकल की भाषा में बताऊं तो औरतों को भी देना है क्या? इज्जत। समझा? जितनी इज्जत हम मर्दों को दे रहे हैं उतनी ही इज्जत औरतों को देनी है। समझा? इसी सिस्टम को बोला जाता है मैट्रिआर्चल सिस्टम। स्पेलिंग याद कर लेना, थोड़ा सा स्पेलिंग बड़ा है, मैट्रिआर्चल सिस्टम। ठीक है, आगे देखते हैं। अब ये लोग की और भी खासियत थी कि द्रविडियंस ने बोट बनाना शुरू किया, वीविंग और स्पिनिंग जैसे कामों को भी द्रविडियन ने चालू किया था। वीविंग और स्पिनिंग को अगर समझना हो तो ऐसा समझो कि कॉटन से ये लोग कपड़े, कॉटन से धागा, धागा से कपड़े, ये सब शायद बनाना भी ये लोगों ने शुरू किया होगा, है ना। अभी आप बोलोगे कि भैया आपने बोला था स्टोन एज और ये लोग ये काम भी कर रहे हैं, तो स्टोन एज से आगे बढ़ते बढ़ते इन्होंने अपने आप को डेवलप किया। तभी तो हम इनके बारे में पढ़ रहे हैं कि इन्होंने अपने आप को डेवलप किया, अपनी लाइफस्टाइल को डेवलप किया, तभी आप यहाँ पे इनको पढ़ रहे हो। इसके साथ साथ आपको अगर एक और इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं कि आज अगर आपको जानना हो कि द्रविडियन है कौन, इंडिया में वो रहते कहाँ पे हैं, तो अपनी बुक में एक सिंपल सा लॉजिक बता दिया गया है कि कोई भी अगर तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा और मलयालम लैंग्वेज बोल रहा है, उनको आप मानोगे कि वो द्रविडियन है या फिर द्रविडियन के वंशज हैं। अपनी बुक में यही बताया हुआ है कि अगर आज आपको जानना है कि द्रविडियन कौन है, तो जो भी इंसान तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा और मलयालम लैंग्वेज बोल रहा है वो लोग कौन है? द्रविडियन है। अगर सीधी सी भाषा में बोलूं तो साउथ के जो लोग हैं वो सब किसके वंशज हैं? द्रविडियन के वंशज हैं। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ चीजें मैं रिपीट में करूंगा, आप भी मेरे साथ बोलो, आपको याद रह जाएगा। भले घर वाले आपको बोले कि आप पागल हो, मेरे हिसाब से भी पागल ही हो, बट चलो पागलों को भी पढ़ा लेते हैं।
द्रविडियन किस समय के लोग हैं? स्टोन एज के लोग हैं। इन्होंने क्या बनाया है? मोहनजोदड़ो को बनाया है। ये असली इंडियन है, जिसके लिए हम वर्ड यूज करेंगे ओरिजिनल रेसिडेंट। इन्होंने हमको कॉन्सेप्ट दिया था, कौन सा कॉन्सेप्ट? मदर को माता बोलना और फादर को पिता या फिर देवता बोलना। शिव जी और पार्वती माता को देवी देवता बोलना या मानना हमें किसने सिखाया? द्रविडियन ने सिखाया। ये नेचर की पूजा करते थे। जब हम पूजा करते हैं तो हम दीप धूप, सॉरी, जब हम पूजा करते हैं तो धूप दीप आरती का यूज करते हैं, हमें किसने सिखाया? द्रविडियन ने सिखाया। एक सिस्टम था जिस सिस्टम को हम लोग बोलते हैं मैट्रियार्चल सिस्टम, किसने सिखाया? द्रविडियन ने सिखाया। इसके साथ साथ ये लोग बोट बनाना, वीविंग, स्पिनिंग जैसी चीजों को भी करने लग गए थे। अब अगर आज के देश, अगर आज के टाइम पे हमको इनको देखना है तो कहाँ पे मिलेंगे? साउथ में मिलेंगे। अब साउथ में मिलेंगे तो हम कैसे जानेंगे? जो भी इंसान तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा या मलयालम लैंग्वेज बोल रहा होगा, हम मान लेंगे कि वो कौन है, द्रविडियन के वंशज हैं। यहाँ पे आपका ये जो न्यूज़ है वो समाप्त होता है। अगला न्यूज़ है जो हम आर्यन के बारे में पढ़ेंगे। मजाक कर रहा था मैं। आर्यन को समझने के लिए सबसे पहला इजी सा समझो कि पुराने ज़माने में जो भी हिंदूज होते थे उनको हम लोग क्या बोलते थे? आर्यन बोलते थे। आर्यन है ना, वो लोग बहुत ही अच्छे थे। क्यों अच्छे थे? क्योंकि किसी भी सिविलाइजेशन, किसी भी इंसान की जो भी गुड हैबिट्स होती थी, ये लोग उसको अडॉप्ट कर लेते थे। क्या कर लेते थे? ये लोग उसको अडॉप्ट कर लेते थे। किसी भी सिविलाइजेशन की अगर जो भी गुड हैबिट होती थी, आर्यंस उसको अडॉप्ट कर लेते थे। अगर किसी की भी अच्छी आदतों को आप अडॉप्ट करोगे तो आप एडवांस होते जाओगे। क्या होते जाओगे? एडवांस होते जाओगे, आप ग्रो करते जाओगे। मजाक कर रहा हूँ, बट एक बात बता देता हूँ, आज एआई क्या करती है? इंटरनेट से सारा डेटा लेती है, फिर हमको उसका छोटा सा लाके बता देती है, है ना? मतलब सब लोगों से सीख लेती है, फिर हमको आके बता देती है, बोलती है कि हम मैं बहुत स्मार्ट हूँ। उसी तरीके से आर्यन भी थे कि वो लोग भी जो भी अदर ट्राइब है, जो भी अदर लोग हैं, उनके गुड हैबिट को सीखते थे और अपने आप को एडवांस बनाते थे। यहाँ पे ये जो फुद्दुओं सा पॉइंट मैंने लिखा हुआ है, ये इसीलिए लिखा हुआ है ताकि आपका आंसर बड़ा हो जाए और ये जो आपके पास छोटा सा है इसके ऊपर ज़्यादा प्रेशर ना पड़े, इसीलिए ऐसे फुद्दुओं लाइन को भी लिखा करो जिससे आपका आंसर बढ़ेगा और मार्क्स बढ़ेगा और ये जो है छोटा सा ये भी खराब नहीं होगा। आगे देखते हैं। अब यहाँ पे एक बात बोली गई है कि जहाँ पे भी आर्यंस रहते थे वो रीजन का नाम है सप्त सिंधु। क्या नाम है? सप्त सिंधु। आर्यन जहाँ पे रहते थे उस जगह का नाम है सप्त सिंधु। अब आप बोलोगे भैया ये क्या है, हमको बताओ। देखो अभी मैं एक ड्राइंग बनाऊंगा जो बहुत ही महंगी ड्राइंग है। मेरा जो आर्ट है वो बहुत ही मस्त है, पता नहीं लोग उसकी कदर क्यों नहीं करते। शायद आप देखो तो आप कदर करने लगो। अगर आपको अच्छा लगे तो नीचे कमेंट में करना कि भैया आप जैसा आर्ट तो कोई बनाता ही नहीं है। अभी मैं आपको एक ड्राइंग बना के बताता हूँ। सपोज करिए अपने इंडिया का ऊपर का पार्ट है, यहाँ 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 ऐसे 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 करके गुजरात से ऐसे निकले। देखो ये बहुत ही डेंजर आर्ट है, आपको नहीं समझ में आएगा।
फिर ही लोग मेरे को उल्टा सीधा बोलते हैं, इतना खतरनाक आर्ट बनाता हूँ मैं। यहाँ से एक नदी निकल रही है चाइना से, ऐसे होते हुए, ऐसे पाकिस्तान से होते हुए नीचे जाके अरेबियन सी में मिल जाती है। अब इस नदी को या तो हम लोग इंदस नदी बोलते हैं या तो हम लोग सिंधु रिवर बोलते हैं, यानी सिंधु नदी बोलते हैं, ठीक है। ये दो नाम है इस नदी का। अब इस नदी से ना सात नदी ऐसे ही आपको मैप में दिख रहा होगा, बट मैं यहाँ पे बना देता हूँ कि ऐसे ही करके सेवन ब्रांचेस निकली थी। इसी सेवन ब्रांचेस के कॉम्बिनेशन को हम लोग बोलते हैं सप्त सिंधु। क्या बोलते हैं? सप्त सिंधु। इसी सेवन ब्रांचेस के आसपास जो भी सिविलाइजेशन एक समय पे बस रही थी उसको हम लोग बोल सकते हैं कि वो आर्यन सिविलाइजेशन थी। ये लॉजिक है। आर्यन कहाँ पे रहते थे? सप्त सिंधु वाले रीजन पे। थोड़ा सा दिमाग लगाओ, पहले के ज़माने पे इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी नहीं था, तो पंप वम्प नहीं था, जहाँ पे भी नदी होती थी इंसान वहीं बसता था। तो आर्यन कहाँ बसे थे? सप्त सिंधु के आसपास आर्यन बसते थे। तो आर्यन कहाँ रहते थे? सप्त सिंधु के पास रहते थे। सप्त सिंधु क्या है वो भी आपको समझ में आ गया होगा। अगर ये ड्राइंग आपको अच्छी लगी तो नीचे कमेंट करना, ये बहुत ही महंगा आर्ट है, आम इंसान को समझ में नहीं आता है। अभी यहाँ पे एक और चीज़ समझो, जैसे इंडिया का तीन नाम है, इंडिया, हिंदुस्तान या भारत। उसी तरीके से आर्यन जहाँ पे रहते थे उनका एक नाम था आर्यवर्त। आपने महाभारत देखी होगी नई वाली, तो उसमें वो मामा बोलते हैं ना कि पूरा आर्यवर्त दिखेगा जब ये युद्ध होगा, ऐसे करके कोई डायलॉग है, समझ आया? तो जहाँ पे भी आर्यन रहते थे उनके शहर या देश का क्या नाम था? आर्यवर्त। इसके साथ साथ और भी नाम था, आर्यवर्त के साथ साथ नाम था भारत भूमि, भारत खंड और भारतवर्ष। ये क्या है? अलग अलग नाम है जहाँ पे आर्यन रहते थे उनके देशों का, ठीक है। अब ये सारे नाम भी आप एक बार याद कर लेना तो अच्छा रह जाएगा आपके लिए। अब यहाँ पे समझना, आर्यन जो थे वो नेचर लवर थे। क्या थे वो? नेचर लवर थे। साथ साथ में वो नेचर की पूजा भी करते थे। यहाँ पे आप पूरा लिख लेना वर्शिप, नेचर की पूजा करते थे, नेचर की वेरियस एलिमेंट्स की। अभी मैं इंग्लिश में लिखूंगा उन एलिमेंट का नाम, जैसे कि विंड, फिर लिख देता हूँ यहाँ पे सन, ट्रीज, माउंटेन, रिवर, है ना। अभी यहाँ पे जब इंग्लिश में नाम पढ़ रहे हैं हम लोग तो लग रहा होगा यार ये क्या फुद्दू सी बात कर रहे हैं। अगर हिंदी में नाम बोलूंगा तो बोलोगे अच्छा। वायुदेव, सूर्यदेव, बनियान ट्री की हम लोग पूजा करते हैं सब, गोवर्धन पर्वत, गंगा मैया, नदी है ना तो गंगा मैया। अब समझ में आ रहा है कि आप जो आज वायुदेव बोल रहे हो, सूर्य देव बोल रहे हो, ये सारा जो कॉन्सेप्ट है हमें किसने सिखाया? आर्यन ने सिखाया। आज भी हम इनकी पूजा करते हैं। ये सारी चीजें हमने किनसे सीखी है? आर्यन से सीखी है। इसीलिए आज आप सूर्य देव बोलते हो। किसने सिखाया हमको? आर्यन ने सिखाया। अब बोल रहे होगे हाँ ये तो हम लोग असली में करते हैं, अच्छा हमको आर्यन ने सिखाया था। हाँ आपको आर्यन ने सिखाया था। अभी हमारे आसपास और भी कुछ एक्टिविटीज होती हैं, जैसे कि यज्ञ। क्या होती हैं? यज्ञ। इंग्लिश में लिखा हुआ यज्ञास। क्या लिखा है? यज्ञ। यज्ञ करते समय हम मंत्रों का उच्चारण करते हैं, तो उस मंत्रों को हम लोग इंग्लिश में मे भी बोल देते हैं हिम्स। क्या बोल देंगे? हिम्स।
वो हिम्स को हम लोग बार बार बोलते हैं, जब भी हम यज्ञ करते हैं तो बहुत सारे डायलॉग बोलते रहते हैं ना, मुझे इतना ज़्यादा याद नहीं है बट मैं एक बोल देता हूँ कि ओम भूर्भुवः स्वाहा, ओम भूर्भुवः स्वाहा। हम लोग जब यज्ञ करते हैं, पूजा करते हैं तो इस तरीके की बातें बार बार बोलते रहते हैं ना, उनको बोलते हैं हिम्स। और उन्हीं हिम्स को जब हम लोग बार बार बोलते हैं तो इंग्लिश में उसके लिए वर्ड है रेसिटेशन। मतलब अब जो उच्चारण बार बार कर रहे हो उसके लिए कौन सा वर्ड है, रेसिटेशन। तो सीधी सी बात बताऊं, यज्ञ करना हमें आर्यन ने सिखाया था। यज्ञ करते समय जो हम लोग हिम्स बार बार रिपीट करते हैं यानी रेसिटेशन करते हैं उनकी, ये हमें किसने सिखाया था, आर्यन ने सिखाया था। तो यहाँ पे मैंने आपको आर्यन और द्रविडियन के बारे में सब कुछ पढ़ा दिया, माइंड में बनवा दिया। इसको आप अपनी नोटबुक में अच्छे से बना लेना ताकि जब बोर्ड आएगा तब यही नोट्स निकालना और इजीली आपको सब कुछ याद रह जाएगा। अगर अभी भी किसी को भी कुछ भी हार्ड लगा हो या नहीं समझ में आया हो तो मुझे कमेंट करना, मैं इससे भी इजी तरीके से समझाने की पूरी कोशिश करूंगा।